तो आप सबका स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पे। तो आज के इस वीडियो में हम फिर से एक बार टीम प्रीव्यू करेंगे तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स का, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग होने वाली है या फिर अच्छी खासी ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग आप जीत सकते हैं। तो आज की जो मैच है वो है Dream Eleven S T Lucia T ten blast की जो मैच है, MRS versus SSCS की मैच जो मैंने हाईलाइट करके आपको दिखा रहा हूँ, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है और आप हम उसकी तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स देखने वाले, जिससे आपको अच्छी खासी अर्निंग होने वाली है या अच्छी खासी ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग आप जीतने वाले। लेकिन दोस्तों फिर से एक बार वीडियो को शुरू करने से पहले ज़रूर रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे और आपको अच्छे से अर्निंग होती रहे। तो दोस्तों बिना किसी देर के वीडियो को शुरू करते हैं माय टीम पर क्लिक करके और पहली टीम का प्रीव्यू मैं आपको करके दिखा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे काफ़ी ऐसे प्लेयर है जो कि थोड़ा रिस्की है लेकिन अच्छे प्लेयर है। तो यहाँ पे एक बात और ज़रूर बताऊंगा कि यहाँ पे बैटिंग में मैं ज़्यादा चेंजेस नहीं कर पाऊँगा, लेकिन बाकी जगह पे मैं काफ़ी चेंजेस करने की कोशिश ज़रूर करूँगा। फिर भी देखते हैं कि आगे की हमारी पहली टीम किस तरह से है। तो सबसे पहले हमारी कीपिंग पे आते हैं। तो एस इनामुल को मैंने इस टीम में ले लिया है, इनामुल को। तो उसके बाद मेरे पास बैटिंग में तीन बैट्समैन है, एस डेस्परकार्ट्स को मैंने लिया है, एक्स एनामुल को लिया है और डी मॉन्सरो मॉनरोज को लिया है। तो इस तरह से तीन अच्छे बैट्समैन, एक अच्छा कीपर हमारे पास हो चुका है। लेकिन यहाँ पे सबसे ज़्यादा बढ़िया जो ऑप्शन है वो है ऑलराउंडर्स में। काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन है, मेरे ख्याल से छः सात अच्छे खासे प्लेयर है जिन्हों परफॉर्मेंस अच्छा रहा है। तो उसमें से मैंने पहली टीम में चार को चुना है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं एस मेंस मैन को लिया है, उसके बाद बी टाइसन को लिया है, ये तो हमारे हर टीम में रहेंगे करीब करीब। उसके बाद गे ग्लासिस को ले रहा हूँ, जे चार्ल्स को भी इस टीम में ले रहा हूँ। तो इस तरह से चार अच्छे खासे ऑलराउंडर को मैंने ले लिया है जो कि आपको अच्छे खासे पॉइंट देने वाले हैं, क्योंकि ये चारों की चारों काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है और ये ऑफकोर्स बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको पॉइंट देने वाले हैं, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या अच्छी खासी अर्निंग पक्का कर सकते हैं। तो इसीलिए चार थोड़े इम्पोर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो जे लेमन्स को लिया है, डब्लू प्रॉस्पर को ले रहा हूँ और एम स्टेबलेटर को ले रहा हूँ। यहाँ पे एक बात और ज़रूर बता दूंगा दोस्तों, दो गेंदबाज तो हमारे फिक्स है, लेकिन तीसरा जो गेंदबाज है दोस्तों हमें काफ़ी रिस्की लेने पड़ने वाले हैं, क्योंकि दो गेंदबाजों का परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, लेकिन तीसरा जो गेंदबाज है जो ऑप्शन हमें चूज़ करना पड़ने वाला है वो काफ़ी रिस्की रहने वाला है। तो यहाँ पे मैंने फ़िलहाल तो इस टीम में कोई रिस्की प्लेयर नहीं लग रहा है ज़्यादा, तो इस टीम को ऑफकोर्स मैं आपको सजेस्ट करूंगा ग्रैंड लीग के लिए भी और स्मॉल लीग के लिए भी। ये टीम बेहतर रहेगी दोनों लीगों के लिए, ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए बेस्ट टीम रहेगी। तो आप इस अपने हिसाब से इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना चाहे तो ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिए, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना चाहे तो स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों लीगों के लिए बेस्ट टीम बनी है।
तो कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो ऑफकोर्स आपको पता है मैं पहली टीम में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों ने जिनको कप्तान और वाइस कैप्टन बनाया होता है उनको ही बनाता हूँ, और आगे जो दो टीमें रहती है उसमें काफ़ी अलग हटके कैप्टन और वाइस कैप्टन चूज़ करता हूँ, ताकि आपको ज़रूर ग्रैंड लीग जीतने का मौका मिले या अच्छी खासी अर्निंग हो जाए ग्रैंड लीग में, ताकि आपको पछतावा ना हो मेरे वीडियोज़ देख के। तो दोस्तों ऑफकोर्स देख सकते हैं मैंने कैप्टन यहाँ पे बनाया है एस मेनामेंस मेनामेन को, मे, मेंसमैन को और एस डेस्परेट कार्ड को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाया। दोनों के दोनों बेस्ट खेल रहे हैं दोस्तों, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है अभी तक के इनका। पूरे जो चार मैचेस मेरे ख्याल से इनके हुए हैं दोनों टीमों के, तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। इसी दम पे इन दोनों को कप्तान और वाइस कैप्टन बनाया जा सकता है। एक काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है जो बैटिंग और बॉलिंग में आपको दोनों में फ़ायदा करा के दे सकते हैं। तो एक आप काफ़ी अच्छे बैट्समैन है जो कि अच्छे खेल सकते हैं, तो आपको वहाँ पे भी वो फ़ायदा करा के दे सकते हैं। इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए दोस्तों इस टीम को क्लोज करते हैं और दूसरी टीम को प्रीव्यू मैं आपको करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे कीपिंग में मैंने शुरुआत में ही चेंज कर लिया है, जे सेवलेटर को इस टीम में ले रहा हूँ, पिछले टीम में मैं इनको नहीं ले पाया था। उसके बाद मेरे पास ऑफकोर्स आपको पहले ही बता चुका हूँ कि बैटिंग में कोई ऑप्शन नहीं है दोस्तों इन तीनों के अलावा, इसीलिए इन तीनों को लेना ही होगा। एस डेस्कर डेस्कार्टस को मैंने इस टीम में लिया है, एक्स एनामोल को लिया है और डी मॉनरोज को लिया है। इन तीनों को हमें रखना ही होगा। अगर आप कुछ रिस्की चेंजेस करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन मैं इन तीनों के साथ ही जाना चाहता हूँ। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो यहाँ पे एक चेंज जरूर कर ले, ले करके कर दिया है मैंने। सी इनामुल को वापस लिया है, यहाँ पे देख सकते हैं एस मेनामेंस को लिया है, टी बी टाइसन को लिया है और जे चार्ल्स को भी इस टीम में शामिल कर लिया है। तो कुल मिला के फिर से चार ऑलराउंडर है, लेकिन एक चेंज यहाँ पे ज़रूर कर लिया है जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। वही अगर गेंदबाजी की बात करें तो जे लेमन्स को लिया है, एम सेवलेटर्स को लिया है और जे मेन मेंसमैन को लिया है। तो इस तरह से यहाँ पे काफ़ी अच्छी टीम बनी है। हाँ, एक दो प्लेयर ज़रूर रिस्की है, लेकिन टीम अच्छी बनी है दोस्तों। ऑफकोर्स आपको इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक ग्रैंड लीग लगाने के बाद अगर आप इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और अगर आप एक ही लीग लगाते हैं तो ऑफकोर्स आपको ग्रैंड लीग को ही यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए यूज़ नहीं करना है। जी हाँ दोस्तों, ये टीम अच्छी रे बनी है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इस टीम का कप्तान और वाइस कैप्टन किसे बनाया, तो यहाँ पे एस डेस्कार्टेस को इस टीम का कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। तो वही जो, जो कीपर है जे सेवलेटर, इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों की दोनों बेस्ट है दोस्तों और परफॉर्मेंस भी काफ़ी बढ़िया रहा है और अच्छा खासा रहा है, तो इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने से काफ़ी फ़ायदा होगा। आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर ही सकते हैं।
ये काफ़ी अच्छा बैट्समैन है, जैसे कि ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, इनको पिछले टीम में वाइस कैप्टन बनाया था और जे सेवलेटर को वाइस कैप्टन बनाया, काफ़ी अच्छे कीपर है, बैटिंग में तो पॉइंट देंगे ही, साथ ही साथ ये कीपिंग में एक्स्ट्रा पॉइंट दे सकते हैं बैटिंग के बाद कैचिंग, स्टंपिंग या रनआउट में, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। फिर से कहूँगा इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा, और अगर आप एक ग्रैंड लीग लगा देते हैं उसके बाद अगर स्मॉल लीग लगाना चाहे तो ज़रूर लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप एक ही लीग लगाते हैं तो सिर्फ ग्रैंड लीग लगाइएगा। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और तीसरी टीम दिखा देता हूँ कि वो भी काफ़ी खतरनाक बनी है दोस्तों। दोस्तों अगर बात करूँ तो पहले ही यहाँ पे देख सकते हैं मैंने दोनों कीपर को यहाँ पे शामिल कर लिया है, एस इनामुल को लिया है और जे सेवलेटर को वापस लिया है। दोनों के दोनों कीपर मैंने पिछले दोनों टीमों में एक एक करके ट्राई किए थे, लेकिन दोनों का परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहा है, तो इस टीम में उन दोनों के साथ जाना काफ़ी फ़ायदेमंद रह सकता है हमारे लिए। बल्लेबाजी में ऑफकोर्स फिर से मैं कहूँगा कि मैंने कोई भी चेंज नहीं किया, अगर आप करना चाहें तो ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा रिस्की है दोस्तों चेंजेस करना। एस डेस्पार कार्ड को लिया है, एक्स एनामोल को ले रहा हूँ और डी मॉनरोज को ले रहा हूँ। अगर आप चेंज करना चाहें तो ज़रूर कर सकते हैं। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो के गैस्टॉन को लिया है दोस्तों, एस मैनमैन को लिया है, बी टाइसन को भी लिया है। तो यहाँ पे भी चेंज मैंने कर लिया है, तो आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, थोड़ा रिस्की ज़रूर है लेकिन फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। अगर बात करें गेंदबाजी की, डी हेनरी को ले रहा हूँ, जे लेसमॉन्ड को ले रहा हूँ, लेसमॉन्ड को और एम सेवलेटर को वापस ले रहा हूँ। तो कुल मिला के दोस्तों ये टीम थोड़ी सी रिस्की ज़रूर है, लेकिन आपको इसको सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। हाँ, अगर फिर भी अगर आप अपने इस, आ, अपने हिसाब से अगर यूज़ करना चाहे तो कर सकते हैं स्मॉल लीग के लिए, लेकिन मेरी सलाह है सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। थोड़ा रिस्की टीम है और थोड़ा रिस्की लेंगे तो ग्रैंड लीग में हम ज़रूर ले सकते हैं, ताकि जो भी रिस्की प्लेयर हमने लिए होते हैं उनको हम। तो अगर आप बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो यहाँ पे तो मैंने काफ़ी अलग किया है, देख सकते हैं दोनों जो कीपर को मैंने इस टीम में पहली बार दोनों को एक साथ में लिया है, इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, क्योंकि दोनों का परफॉर्मेंस अगर आप देखेंगे तो काफ़ी बढ़िया है, लेकिन उसके हिसाब से काफ़ी कम लोगों ने इन पर भरोसा किया है एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन। आप ज़रूर इन दोनों पर भरोसा कीजिएगा। और कैप्टन की बात करें, जे सेवलेटर को मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया, वही वाइस कैप्टन एस एनामोल एना मूल को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। तो दोनों की दोनों बेस्ट खेल रहे हैं दोस्तों, कोई प्रॉब्लम नहीं इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने में। उल्टा दोस्तों सबसे कम लोगों ने इन पर भरोसा किया है, इसका फ़ायदा हमें होने वाला है, क्योंकि दोस्तों सोचिए हम इन दोनों को ही कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहे हैं, काफ़ी कम लोगों ने बनाया है, और अगर ये दोनों और अच्छे सक्सेस हो जाते हैं तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसे होने वाला है, हमें होने वाला है, क्योंकि हमने इनको कप्तान और वाइस कैप्टन बनाने की हिम्मत की है। ग्रैंड लीग में इसी तरह से कुछ ना कुछ हटके करना होता है दोस्तों, जिससे आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग जरूर कर सकते हैं। तो इसीलिए मैंने ये टीम थोड़ी हटके बनाई है, तो इसको सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा। कुल मिला के इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, अगर आपको लगता है इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर आपको लगता है कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है तो आप ज़रूर चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है, इसीलिए कह रहा हूँ कि ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। I hope आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले। साथ ही साथ अपने टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाके उसे ज्वाइन जरूर कर लीजिए ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो बता सकूँ कि किसे ड्रॉप किया गया और उसकी जगह पे आप किसको ले सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय, टेक केयर।